रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमः स्री राम लला भगवान की भारत माता की सर्यू माता की जै जै सीता राम राम उत्सों के आज के इस कारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोगप्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया स्री नरेंद्र मोदी जे रास्तिय स्वयम सिवक संके मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवत जे प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जे सिराम जन्भूमी तीर्त छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य महंत निर्त गोपाल दास जी सिराम जन्भूमी तीर्त छेत्र न्यास के कोसा ध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देव गिरी जी महा सचीव सम्माने सी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संतजन अपने अपने छेत्र के नेत्रत देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामत्सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूं और इनंदन करता हूं इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यम स्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवजी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूं अविनंदन करता हूं प्रवु राम लडा के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी हैं क्युने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना हैं मन भावुक है भाव विभोर है भाव विवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज इस एतियासिक और त्यंत पावन असर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमी की और आरा है हर मन में राम नाम है हर आख हरस और संतोस के आंसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन रागो राम लला हमारे हिर्दे के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दे में प्रसंता है गर्व है और संतोष के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडिया अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संघर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभूत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के लिए इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहुंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने, जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दति से उपर उटकरके, राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा परहुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोदी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधिस्पिधान से रामलला के बाल विग्रह के प्राण परतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, अलौकिक छवी है, हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुणम, धन्य है वस सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है, बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूझे संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरण हो रहा है, आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी, जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुति दे चुकी है, उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी-कोटी नमन करता हूँ, सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा, बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए, राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धुवा है, सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख, अयोध्या समेत पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है, भाग्यवान है हमारी पीड़ी, जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं, और उससे भी बड़भागी हैं वो, जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है, और करते चले जा रहे हैं, जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया, वो सद्यों तक अब सिप्त थी, उपेक्सित रही, सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही, अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही, चोटिल होती रही, किन्तुराम का जीवन हमें सैय सैयम की सिक्सा देता है, और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा, लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दृड़ होता गया, और आज देखे, पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है, हर कोई अयोध्या आने को आतुर है, आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभा उतर आया है, दिख रहा है, यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है, पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसातकार कर रहा है, आज जिस सुन्योचित्यम तीब्रकति से योध पुरी का विकास हो रहा है, वा प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था, कुछ वर से पहले कल्पना से परे था, कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा, यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़कें होंगी, आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है, सांस्कृतिक अयोध्या, आयुस्मान अयोध्या, स्वच्छ अयोध्या, सक्सम अयोध्या, सुरम्य अयोध्या, सुगम्य अयोध्या, दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपें, पुन्डधार के लिए हजारों करोड प्रिकास के लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रह्म कुंड भरत कुंड सूरज कुंड विभिन्न कुंडों के काया कल्प संग्रक्षन संचालन रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेंड परंपरा की कल्चर मैपिंग कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेंड वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्यकी जरुपतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अनसार स स्मोक सदाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे ब भारत के राजचिन मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिब्वे दिपोट्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम अल्ला की प्रान प्रतिष्था का समा भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है से राम जन्भूई मंदिर की स्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनरजागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रान प्र अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़ गड़ा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गु मुझायमान होंगी क्योंकि अवदपुरी का मैं रामलला का विराजना रामराज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है रामराज्य बैठे तिरलो का हरसित भये गये सब सोका